ओम शांति। 3 जनवरी 2022 की साकार मुरली से होमवर्क। Aaj ki Murli se हम स्वमान लेंगे। मैं मास्टर सर्वशक्तिमान हूँ। मास्टर सर्वशक्तिमान अर्थात सर्व शक्तियों का अधिकारी बनकर समय पर उन शक्तियों को यूज़ करेंगे। इसके लिए एक विजन बनाएंगे। मैं सर्व शक्तियों की छत्र छाया के नीचे कर्मयोगी कर्म कर रहा हूँ और शक्तियों का ओरा मेरे आसपास है। मेरे शक्ति स्वरूप से अन्य आत्माओं को सर्वशक्तिमान बाप दिखाई दे रहा है। इस विजन से आज सारा दिन कर्म करेंगे। Aaj ki Murli se विशेषता लेंगे, न्यारा और प्यारा। ब्रह्मा बाबा की तरह कमल फूल समान न्यारे और प्यारे बनकर के रहेंगे। न्यारे होना है हमें पुराने संस्कारों से। उसके लिए आज हम अटेंशन देंगे अपने को बार-बार आत्मा समझना। मैं निराकारी आत्मा सो आकारी फरिश्ता, इसका अभ्यास करेंगे। और देह से न्यारा होना अर्थात आज हम संपूर्ण ड्रेस को बार-बार पहनेंगे। जैसे बाबा विष्णु की ड्रेस पहनते थे, अलौकिक श्रृंगार करके रखते थे, तो दूसरों को विष्णु का साक्षात्कार होता था। अब हम कर्म और उसके फल से न्यारे रहना है हमें। इसके लिए आज हम ट्रस्टी होकर के हर कर्म करेंगे, हद की इच्छा से उपराम होकर के। आज की मुरली में बाबा ने कहा कि मैं तुम्हें राजयोग सिखा करके विश्व महाराजन विश्व महारानी बनाता हूँ, अर्थात श्रेष्ठाचारी बनाता हूँ। इसके लिए आज हम तीन बातों पर अटेंशन देंगे। पहला, मुझे संपूर्ण निर्विकारी बनना है। दूसरा अटेंशन देंगे, मुझे नॉलेजफुल बनना है। और तीसरा आज की मुरली से अटेंशन देंगे कि मुझे मर्यादा पुरुषोत्तम बनना है। संपूर्ण निर्विकारी बनने की विधि आज की मुरली में बताई। मैं सर्वशक्तिमान हूँ, मेरे साथ योग लगाने से तुम्हारे सब विकर्म विनाश हो जाएंगे। विकर्म विनाश होना अर्थात विकर्मों का बोझ समाप्त होना, क्योंकि बाबा के साथ योग लगाने से दातापन के संस्कार इमर्ज हो जाते हैं। जब दातापन के संस्कार इमर्ज होते हैं तो हम शक्तिशाली मनसा से दिल शिकस्त आत्माओं को शक्ति दे सकते हैं।
और अपनी वाणी की शक्ति से दूसरी आत्माओं को उमंग उत्साह में ला सकते हैं और अपने शुद्ध वाइब्रेशन से वायुमंडल को पावरफुल बनाकर पापी आत्माओं की पाप करने की वृत्ति को शांत कर सकते हैं और अपने संग से दूसरी आत्माओं को परमात्म प्रेम का अनुभव करा सकते हैं। इस तरह जब हमारा पुण्य का खाता जमा हो जाता है तो पाप अपने आप ही जो विकर्म का बोझ है वो समाप्त हो जाता है। दूसरी विधि बताई मर्यादा पुरुषोत्तम। तो हम अपने संकल्प की मर्यादा रखेंगे, हर संकल्प यथार्थ हो, वाणी की मर्यादा में रहेंगे, कम बोलो, मीठा बोलो, धीरे बोलो। और इस तरह हमारे कर्म की मर्यादा है, कर्म योगी होकर कर्म करो। संबंध की मर्यादा है, हर संबंधी को अलौकिक दृष्टि से देखें और ज्ञान युक्त मर्यादा युक्त व्यवहार करें। नॉलेजफुल बाबा ने बोला श्रेष्ठाचारी बनाता हूँ, तो इसके लिए हमें नॉलेजफुल होकर के रहना है। नॉलेजफुल अर्थात बाबा ने कहा बाप को यथार्थ रीति समझकर उनका रिगार्ड रखना है और हर कर्म श्रीमत प्रमाण करना है। तो आज बाबा ने माताओं को आगे रखने के लिए कहा क्योंकि ज्ञान का कलश उनको दिया गया है। यथार्थ रीति बाबा को समझना अर्थात बाबा की हर डायरेक्शन को जो मुरली में रोज मिलती है उसको जीवन में धारण करके अपने टीचर को रिगार्ड देना और सतगुरु के वरदानों का स्वरूप बन करके अपने जीवन से बाबा को प्रत्यक्ष करना। इसी तरह इन बातों को Aaj ki Murli से हम धारणा में लेंगे। ओम शांति।